ना इधर ना उधर, सीधे मुद्दे पर नजर। और क्या है आज की खबर। नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं News eighteen आपके पुनीत के साथ, और पुनीत के साथ मौजूद हैं आज आनंद भी। आनंद बहुत बारीकी से जियोपॉलिटिक्स पे नजर भी रखते हैं और खबरें भी उठाते हैं, बताते हैं, आप तक पहुंचाते हैं। लेकिन आज हमारे साथ मौजूद हैं चर्चा करने के लिए, क्योंकि BRICS summit का आयोजन भी हो रहा है जिसमें प्रधानमंत्री narendra modi शामिल होने के लिए पहुंच चुके हैं। वे बैठक भी करेंगे, राष्ट्राध्यक्षों से मुलाकात भी करेंगे, बहुत कुछ नया कुछ होने वाला है BRICS summit में। लेकिन ये BRICS summit बड़ा खास है। क्यों खास है इसके बारे में चर्चा करेंगे आनंद से, लेकिन उसके पहले जरूरी है मिडिल ईस्ट और ukraine और रशिया में चल रही जंग की बात। और सबसे पहले मिडिल ईस्ट से शुरुआत करें आनंद।
बिल्कुल, मिडिल ईस्ट से शुरुआत करते हैं क्योंकि मुख्य बिंदु अभी वही है, मिडिल ईस्ट। इसलिए क्योंकि ये जो पीएम मोदी का दौरा है, इस दौरे से दो मुद्दे उभर के आ रहे हैं। पहला मुद्दा ये है कि चीन का, और दूसरा है अपना iran की जो जंग जारी है, iran और israel और हमास से। तो iran का भी नज़र है और उधर अमेरिका भी इस पर नज़र बनाया हुआ है। इस बीच
हम्म
चाइना का नज़र इसलिए बना हुआ है लोगों का कि चाइना से जो बीते कुछ सालों से सीमा विवाद था, उस पर अब पेट्रोलिंग को लेकर के सहमति जारी हो गई है।
जी
दोनों देशों के जो सेना थे वो पीछे हटेंगे सीमा से और पेट्रोलिंग पर सहमति बनी हुई है। तो इसको लेकर के तो पहले ही BRICS सम्मेलन से, मतलब मोदी के पीएम मोदी के दौरे से पहले ही ये अच्छी खबर सुनने को आ गई।
हाँ, अच्छी खबर आ गई थी, हाँ आ गई।
अब रूस में ये जो समिट है, इस समिट में समिट के बाद दो पक्षीय बैठक भी होंगी सभी देशों के साथ। तो इस सभी देशों के साथ बैठक होगी तो उसमें चीन में भी बैठक होगी। तो इस बैठक से पीएम मोदी और xi jinping की बैठक जो होगी ये बहुत अहम है। इसमें ख़ास तौर पे तो ये जो विवाद चल रहा था इस पर ज़रूर बात होगी। तो इस चीन को लेकर के अगर ये चीन और भारत की रिश्ते में मिठास आती है तो कहीं ना कहीं पश्चिमी देश जो हैं, खास करके अमेरिका हो गया, ब्रिटेन हो गया, इन लोगों को कहीं ना कहीं परेशानियां बढ़ेगी या टेंशन बढ़ेगी कहें तो।
ब्रिटेन
तो इस कारण से आ,
नहीं, लेकिन मिडिल ईस्ट की बात कर रहे थे। देखिए, xi jinping से मुलाकात अगर होती है, बातचीत होती है, द्विपक्षीय बैठक होती है, तो दो साल बाद ऐसा मौका मिलेगा, ऐसा मौका, स्थितियां बनेंगी कि जब दोनों मुलाकात करेंगे।
हाँ बिल्कुल
हालांकि पिछले साल आमना सामना ज़रूर हुआ था, लेकिन ऐसे बैठकर बातचीत नहीं हुई थी जैसे आप और हम बैठे हुए हैं।
बैठ, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
आ, लेकिन ये मिडिल ईस्ट देखिए, रूस और ukraine में जंग चल रही है और मिडिल ईस्ट की भी निगाहें हैं यहाँ पर। मिडिल ईस्ट में खूब बमबारी हो रही है, लेबनान पर खूब रॉकेट दागे जा रहे हैं, iran और इसका israel का वॉर छिड़ने की संभावना है, प्लान लीक हो रहा है, और इस बीच ये BRICS सम्मेलन होना ये क्या बता रहा है? ये आ, क्या मिडिल ईस्ट के लिए भी अहम हो जाता है?
हम्म, बिल्कुल मिडिल ईस्ट के लिए इसलिए अहम हो जाएगा कि अगर ये तीन देश, मैं रूस का भी बात कर रहा हूँ, भारत, रूस, चीन अगर साथ आ जाते हैं तो कुल छत्तीस परसेंट जो आबादी है वो एक साथ दिखेगी।
हम्म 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 पूरी दुनिया की छत्तीस परसेंट आबादी, देखिए बहुत बड़ा पॉइंट बोल रहे हैं आनंद कि पूरी दुनिया की अगर ये तीन देश एक साथ हो जाते हैं, रूस जो कि भूगोल के मामले में आ, सबसे बड़ा है, और फिर दूसरे नंबर पर चाइना है, और आबादी के मामले में चाइना से भी आगे है इंडिया, तो ये छत्तीस फीसद आबादी एक तरफ, ये केवल तीन देश की बात कर रहे हैं,
पूरी दुनिया की छत्तीस परसेंट भौगोलिक, हाँ, सबसे बड़ा है चाइना, हम्म, इंडिया, हाँ। कि सिर्फ तीन देशों की मैं बात कर रही हूँ।
ठीक है।
अगर ये तीन देश आ जाते हैं साथ में, हमको लगता है कि इस बैठक के बाद आ, कहीं ना कहीं जो वॉर हो रहे हैं, जंग हो रहे हैं, क्योंकि इसके पहले भी पुतिन बोल चुके हैं कि अगर आ, मेरे जो सहयोगी देश हैं अगर वो कहेंगे तो मैं इस पर विचार करूंगा कि जंग खत्म हो जाए या जंग रोकी जाए, या फिर बहुत सारे जो ऑप्शन बनते हैं, तो उसको लेकर के कहीं ना कहीं इस पर इस इस विषय पे भी नज़र बनता है कि अगर तीन देश अगर साथ आते हैं तो जाहिर सी बात है जंग के रोकने की जो संभावना है, क्योंकि पीएम मोदी हमेशा कहते हैं कि मेरी जो हमेशा जो होता है वो शांति वार्ता का होता है, कि शांति ही एक समाधान है।
हम्म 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 शांति एक समाधान है, हाँ, और ये समय युद्ध का नहीं है।
वो हाँ, वो आज भी ये बात बोले हैं कि युद्ध का समय नहीं है और शांति से समझौता कर करा जा सकता है, बातचीत से जंग को रोका जा सकता है।
हम्म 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 हम्म
तो कहीं ना कहीं अगर ये तीन देश साथ में आते हैं तो अर्थव्यवस्था से लेकर के सारे चीज़ इस तीन हम्म
हम्म एक चीज एक चीज और देख रहा हूं मैं, मुझे याद है कि एक महीना हुआ करीब ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की बैठक बुलाई गई थी और ये रशिया में हुई थी, और मुझे तब याद है तब भी रूसी राष्ट्रपति vladimir putin की तरफ से ये कहा गया था कि ये तीन देश जो हैं वो अगर इसमें राज़ी होते हैं, जिसमें उन्होंने नाम लिया था ब्राज़ील का, चाइना का और इंडिया का, तो वहाँ पर ukraine और रशिया के बीच में शांति स्थापित हो सकती है।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म हाँ हाँ हम्म बिल्कुल।
लेकिन हम इसको बार बार आप कहेंगे कि मिडिल ईस्ट की तरफ क्यों जा रहे हैं हम, तो मिडिल ईस्ट की तरफ जाने का एक कई सारे कारण हैं।
हम्म
एक कारण है BRICS प्लस, जिस पे हम जाएंगे कि BRICS प्लस क्या है और क्या हो सकता है।
BRICS हम्म हम्म
दूसरा कारण है कि रूस एक एक प्रकार से iran को सपोर्ट कर रहा है।
सपोर्ट कर रहा है। BRICS में जो है कि पूरे ग्यारह देश हैं, BRICS प्लस में ग्यारह देश हैं, जिसमें कि अभी के मायने में iran सबसे बड़ा, जो मिडिल ईस्ट का जो वॉर चल रहा है उसमें iran भी है ग्यारहवें देश में।
हम्म हाँ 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 iran भी है। हाँ
तो कहीं ना कहीं अगर ये जो मिडिल, अभी तो अभी ये BRICS summit चल रहा है, इसके बाद BRICS प्लस समिट चलेगा।
हाँ हाँ प्लस मतलब जो उसके साथ में अभी अभी जुड़े हैं जो सारे देश।
एक, हाँ, क्योंकि BRICS में तो पांच सदस्य हैं, लेकिन एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से ग्यारह देश हो जाएंगे BRICS में, छह देश और ऐड, हाँ ऐड हो जाएंगे, तो वो BRICS प्लस हो जाएगा।
हाँ हाँ मतलब छह देश और इसमें ऐड हो गए। हाँ हाँ और इस इस इसमें मेरे ख्याल से अगर मैं गलत नहीं हूं तो यू ए ई इसमें शामिल किया गया, यू ए ई को, इसके अलावा अरब को शामिल किया गया है, iran भी इसमें है और तीन अन्य देश भी हैं इसमें।
तो हाँ बिल्कुल, यू ए ई, हाँ यू ए ई, अरब को शामिल किया गया, हाँ iran भी है, तीन अन्य देश भी हैं, बिल्कुल।
तो ये ये देखिए, ये दिलचस्प है आनंद, ये बड़ा दिलचस्प है।
हम्म हम्म
कारण ये है कि मिडिल ईस्ट में जो जंग छिड़ी हुई है, iran की तरफ से कहीं ना कहीं ये कोशिश की जा रही है कि मुस्लिम ब्रदरहुड के नाम पर ये देश जो यू ए ई है और अरब है, ये भी इनके साथ में आके खड़े हो जाएं, लेकिन वो साथ में खड़े नहीं है और यहाँ पर आके BRICS में शामिल हो रहे हैं, मतलब साथ में आके यहाँ पर खड़े हो रहे हैं और प्लस के नाम पर।
हम्म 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 बिल्कुल। नहीं, खड़े नहीं। हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब कहीं ना प्लस के नाम पर, अब इससे मैं ये तीन देश का इसलिए नाम लिया था कि ये तीन देश अगर आते हैं साथ में, रूस, चीन, भारत, तो रूस का जहाँ जंग अगर रुका तो वो कहीं ना कहीं उसका असर iran, israel, hamas वाले युद्ध पर भी पड़ेगा।
हाँ हाँ हाँ
अच्छा, अभी इससे पहले iran वाले मामले में भी आप देखेंगे कि अभी अमेरिका का कोई खुफिया रिपोर्ट था जो कि लीक हो गया।
बिल्कुल सही बात। हाँ
उसके बाद से क्या हुआ कि iran को ये मालूम चला कि ऐसा ऐसा मामला चल रहा है उधर, ये क्या बोलते हैं कि बेंजामिन नेतन्याहू के घर पर भी हमला हो गया, मतलब घर के बाहर हमला हुआ है। तो कहीं ना कहीं ये दिखता है कि अगर ये समिट हो रही है, खास तौर पर इसमें पश्चिमी देश जो हैं, पश्चिम देश, वो पूरा नज़र बनाए हुए हैं इस समिट को लेकर के।
हम्म वही बात मैं कह रहा हूँ कि देखिए, जब ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की बात जब हम कर रहे हैं तो यहाँ पर इसलिए हम कर रहे हैं क्योंकि ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम में ये कहा था कि बहुत मनमानी कर ली वेस्ट ने, पश्चिम ने बहुत मनमानी कर ली और अब हमको पूरब की तरफ देखना चाहिए।
हम्म हम्म बिल्कुल।
और ये पूरब की तरफ देखने का मतलब यही है कि BRICS, और BRICS में भी आप, आप तो ग्यारह हो गए, पहले छह थे, BRICS प्लस में कुल मिलाकर हो गए ग्यारह।
हम्म ग्यारह।
पुतिन कहीं ना कहीं क्या ये कोशिश कर रहे हैं कि ईस्ट बनाम वेस्ट हो जाए, क्योंकि वेस्ट जो है वहां पर नाटो है और नाटो में बत्तीस देश हैं और पुतिन वही जो आप छत्तीस फीसद की बात कर रहे हैं, और बाकी अगर देशों को और मिला लिया जाए तो वो आबादी का परसेंटेज और ज्यादा हो जाता है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। बत्तीस देश हैं वहाँ पर। हम्म हाँ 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 बिल्कुल। परसेंटेज और ज़्यादा हो जाएगा बिल्कुल। अगर हम ग्यारह देशों का जोड़ दें तब तो वो फिर आधे से ऊपर हो जाएंगे।
हाँ हाँ
तो कहीं ना कहीं पुतिन भी इस बात को समझते हैं कि BRICS summit कितना महत्वपूर्ण है।
हम्म
खास करके अच्छा, इस इस समिट से एक देखते हैं कि अगर pakistan तो इसमें शामिल नहीं है, लेकिन इसके पहले jaishankar pakistan गए थे।
हम्म हम्म
pakistan गए तो pakistan भी भारत के कहीं ना कहीं संबंध को और मिठास देने के लिए पूर्व प्रधानमंत्री हैं नवाज शरीफ, उन्होंने भी बयान दिया था कि ये jaishankar का दौरा जो है वो शुरुआत है अभी।
हम्म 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 तो ये ये देखिए, कुल मिलाकर
तो तो इससे इससे क्या होता है कि अगर ये पूरब के जो देश हैं, एशिया जो देश है, अगर ये लोग अगर समिट ऐड हो जाते हैं, मतलब कि जुड़ जाते हैं, तो कहीं ना कहीं जो बड़े देश हैं जिसके पास बिल्कुल नई पावर खड़ी हो जाएगी।
हम्म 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 एक नई पावर खड़ी हो जाएगी दुनिया में। हाँ
और उससे क्या होगा कि जो अमेरिका का अपना मनमानी है, मनमानी इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि ukraine को कहीं ना कहीं, अगर ukraine के पास उतनी शक्ति नहीं है कि वो रूस से लड़े, लेकिन आज रूस ukraine अगर लड़ रहा है तो किसके दम पे लड़ रहा है?
हम्म हम्म
ब्रिटेन, सॉरी ukraine अगर लड़ रहा है तो अमेरिका और ब्रिटेन की वजह से।
ब्रिटेन के दम पर
क्यों लड़ रहा है? क्योंकि अमेरिका पूरा उसका समर्थन कर दिया है और प्लस हथियार भी भेज रहा है।
हथियार सबसे ज्यादा तो पैसा पानी की तरह बहाया जा रहा है।
हाँ, तो इसके कारण से इसके कारण से जेलेंस्की जो है वहाँ के राष्ट्रपति, वो पीछे नहीं हट रहे हैं।
हाँ,
इसलिए नहीं हट रहे क्योंकि उनके पास अमेरिका का हाथ है।
लेकिन एक चीज है कि vladimir putin की तरफ से ये कहा गया कि सबसे बड़ी शर्त इस युद्ध को रोकने की ये है कि नाटो की सदस्यता ukraine नहीं लेगा, ये सबसे बड़ी शर्त है।
हम्म हाँ, यह यही शर्त तो थी। आज दो साल सात महीने अट्ठाईस दिन हुए हैं।
हम्म हम्म
आज के दिन से अगर हम जोड़ें तो दो साल सात महीने अट्ठाईस दिन हो गए हैं।
हम्म
और इस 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 पूरे अंतरकाल में कहीं ना कहीं इतनी शक्ति नहीं थी कि इतने दिन तक ये जंग चल सकती थी।
हम्म
जब ये जंग शुरू हुई थी तो लोगों को लगा था कि ukraine हार जाएगा, लेकिन आज दो साल सात महीने अट्ठाईस दिन हो चुके हैं।
हार जाएगा, सही बात। हम्म
तो कहीं ना कहीं ये दिख दिख रहा है कि जेलेंस्की जो है उस शर्त को एकदम नकार चुके हैं।
हम्म हम्म लेकिन वो बैकअप कहाँ से मिल रहा है ये सबको मालूम है।
जो शर्त स्टार्टिंग में बैकअप तो हाँ,
एक चीज़ और है कि BRICS या हम पहले भी जब चर्चा करते आए हैं, जब आपस में बातचीत करते रहे हमारे सहयोगी, तो हम यही कहते हैं कि दुनिया युद्ध से नहीं चलती है, दुनिया चलती है व्यापार से, बिजनेस से चलती है।
व्यापार से। हम्म
और ये BRICS एक प्रकार से हमको लगता है कि ये जरिया है व्यापार को, संबंधों को बढ़ाइए। और अभी BRICS में जो चाइना की एक प्रकार से जो चाइना का मूव है भारत के प्रति रुख है, वो एक कारण ये भी हो सकता है कि चाइना की अगर आर्थिक स्थिति देखी जाए तो वो अभी डगमगा रही है।
हम्म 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 हम्म, पूरा डगमगाई हुई है।
pakistan की स्थिति तो हम जानते ही हैं, pakistan की स्थिति के बारे में हम सभी जानते हैं।
हम्म बिल्कुल।
तो ये सब कुल मिलाकर साथ में व्यापार करने की दिशा में भी ये एक अहम है।
हम्म बिल्कुल।
और
और ये दो दिन का जो दौरा है पीएम मोदी का रूस का, ये बहुत खास है, बहुत अहम है, क्योंकि पीएम मोदी इसके पहले भी रूस का दौरा कर चुके हैं।
जी हम्म हम्म हम्म
करीब अगर हम लोग देखें तो
बिल्कुल, ये मेरे ख्याल से बीते कुछ वक्त में मेरे ख्याल से चौथा दौरा है शायद प्रधानमंत्री का ये।
बिल्कुल। हाँ, लेकिन ये दौरा इसलिए खास है क्योंकि इस इस दौरे में xi jinping से उनकी मुलाकात होगी और दो पक्षीय बैठक का भी संभावना बनता है।
हम्म हम्म
तो इस बैठक से पूरी जो जो क्या बोलते हैं जो संबंध है वो अगर सुधरती है तो कहीं ना कहीं भारत का ताकत और बढ़ेगा।
हम्म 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 हम्म
इसलिए बढ़ेगा क्योंकि जब पड़ोसी देश का सपोर्ट रहेगा। हालांकि चीन का भरोसा नहीं करना चाहिए, लोग ये बहुत ये इस बयान से <laughs>
नहीं, लेकिन हमको ये नहीं, ये ये बात सही है। देखिए, जो कह, आनंद कह रहे हैं कि चीन का भरोसा नहीं करना चाहिए, तो आ, वो हिंदी चीनी भाई भाई के बाद जो बासठ में हुआ वो किसको याद नहीं है।
हम्म, हाँ, वो उसको याद करते हैं।
लेकिन एक एक चीज़ और है कि ये मुझे लगता है कि अभी जो चीन की मौजूदा स्थिति है ये उसके लिए भी गवारा नहीं है कि वो भारत को आंखें तरेर कर देख सके, क्योंकि अभी उसकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है।
हम्म, बिल्कुल। हाँ,
दूसरी बात कि भारत की संपन्नता या भारत का जिस तरीके से लगातार भारत पूरे विश्व पटल पर ऊपर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, तो ये चीन इस बात को तो समझ रहा है, कहीं ना कहीं समझ रहा है।
एकदम ठीक नहीं है। हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल।
ये बात तो सही है
हम्म, बिल्कुल। मैं आपको एक चीज़ पढ़ के स- दिखाता हूँ, बताता हूँ जो रिपोर्ट है।
जी।
ये जो मैं तीन देशों का बात किया था, इसलिए मैं तीन देशों का बात इसलिए मुख्य बिंदु बना रहा हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं यही तीन देश हैं कि जो पूरे जो विश्व में जंग चल रही है, हो सकता है कि ये तीन देश अगर जुड़ जाएं अच्छे से तो खत्म हो सकता है युद्ध।
हाँ। हम्म हम्म ये बड़ी बात कह रहे हैं।
इसलिए क्योंकि ये तीनों देशों की अर्थव्यवस्था अगर मिलाया जाए ना तो ये दुनिया की जी डी पी की कुल छत्तीस फीसदी बनता है।
छत्तीस फीसद।
दो हज़ार तेईस के आंकड़ों के मुताबिक उन्नीस दशमलव तीन सात ट्रिलियन डॉलर के साथ दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है चीन।
हम्म हम्म ठीक है,
भारत तीन दशमलव सात तीन ट्रिलियन डॉलर के साथ दुनिया की चौथी सबसे बड़ी अर्थ इकोनॉमिक है।
अर्थव्यवस्था और तीसरे पायदान पर जाने की तैयारी में।
हाँ, तीस तीसरे पायदान के जाने की तैयारियां हैं।
ठीक है। हाँ,
तो कहीं ना कहीं कुल मिलाकर के अगर जंग होती है तो उस देखिए, जंग तो पहली बात मैं बता दूं कि दो देशों से नहीं होती है, दो गुटों से होती है है ना।
बिल्कुल सही बात है। हाँ।
दो देशों से होती तो फिर अब जैसे अभी तो हम लोग रशिया यूक्रेन बतिया रहे हैं कि जंग हो रही है, जंग हो रही है, लेकिन जो जंग होता है ना, मतलब कि एक तरीके से मैं बोलूँ तो विश्व युद्ध, उदाहरण के तौर पर बताऊँ तो विश्व युद्ध क्या हुआ था, दो गुट आपस में बटे थे।
हम्म हाँ, दो गुट आपस में बढ़ गए।
तो उसी तरीके से अब जैसे रशिया यूक्रेन का जंग हो रहा है तो इसमें भी दो गुट हैं, और ये सब जानता है कि रूस के सम, समर्थन में कौन है और आ, आपका यूक्रेन के समर्थन में कौन है।
हम्म हम्म
तो अगर भारत, देखिए भारत तो भाई यूक्रेन का भी स- भारत तो एक तरीके से, हाँ बिल्कुल,
दौरा, हाँ, दौरा किया प्रधानमंत्री ने, यूक्रेन का दौरा किया, रूस का दौरा दौरा किया। तब आलोचना भले ही यूक्रेन के राष्ट्रपति ने की, लेकिन उसके बावजूद वो वहां पर भी गए और उन्होंने कहा कि मैंने आंखों में आंखें डालकर vladimir putin से कहा था कि ये समय युद्ध का नहीं है।
हाँ बिल्कुल, हम्म हम्म नहीं है बिल्कुल,
सबसे बड़ी बात इस पूरे मामले को अगर इस तरीके से हम देखें तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा इफेक्ट इसका पड़ता हुआ नजर आएगा, जो आप कह रहे हैं, जिस जिस बात को हम समझ पा रहे हैं।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल, हम्म हम्म हम्म
लेकिन इसके अलावा क्या ये BRICS को सैन्य ताकत, सैन्य सहयोग के अगर मामले की बात की जाए तो क्या ये आ, शायद हो सकता है कि जल्दबाजी में किया गया सवाल हो हो सकता है मेरी तरफ से, लेकिन क्या नाटो जैसे कि आपस में सैन्य सहयोग की भी बात करता है, तो क्या BRICS भी इस तरफ बढ़ता हुआ नजर आता है या ऐसी स्थितियां बनती हैं?
बिल्कुल। हम्म।
और अगर है तो इसमें क्या हमको लगता है कि भारत इसमें उस रूप से शामिल हो पाएगा, क्योंकि भारत की पॉलिसी थोड़ी सी अलग है।
भारत भारत की पॉलिसी एकदम ये है कि भाई वो जंग से एकदम दूर रहता है। उसका सीधे कहना है कि जंग से ना करके बातचीत से समाधान निकाला जा सकता है। पीएम मोदी इस बार को बो- बोल चुके हैं कि जंग, बिल्कुल, हाँ, कि जंग के अला जंग से अच्छा है कि मैं बातचीत से समाधान निकाल सकूं।
हाँ, वसुधैव कुटुंबकम, पूरी दुनिया ही हमारा एक एक प्रकार से घर है। हम्म
तो कहीं ना कहीं भारत निष्पक्ष है।
हम्म
रूस मेरा बहुत बड़ा सहयोगी है, भारत का बहुत बड़ा सहयोगी है, लेकिन कहीं ना कहीं ये अगर पूरे विश्व को देखा जाए, यूएन की बात कर लें अगर हम, तो यूएन में भी वोटिंग नहीं किया भारत इस मामले में कि किसके समर्थन में है नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
भारत निष्पक्ष रहना चाहता है। उसका सीधे कहना है कि जंग से नहीं बात से युद्ध को ख़त्म करेगा।
यूएन की बात आ रही है तो यूएन के महासचिव माउंट गुटेरेस जो हैं वो भी पहुंचे हुए हैं।
हम्म।
देखिए, सबसे बड़ी बात कि इस समिट में वो पहुंचे हुए हैं और वो जब ukraine की तरफ से शांति के लिए समिट बुलाया गया था स्विट्जरलैंड में, तब वो वहां पर नहीं पहुंचे थे।
हाँ बिल्कुल। हम्म। बिल-
तो ये एक बड़ी बात है कि वहां पहुंचे हुए, तो शांति कहीं ना कहीं हर कोई चाह रहा है कि शांति बन जाए, लेकिन अब शांति की शांति स्थापित हो जाए इसकी अहम भूमिका में पीछे कौन रहेगा पर्दे के पीछे, ये एक बड़ी बात है। क्योंकि बैठकें होंगी और कल जो बैठकें होंगी वो एक बंद कमरे में पहले बैठक हो, बैठक होगी और उसके बाद फिर शाम को ओपन फोरम में बैठक होने वाली है और उसके बाद फिर वो BRICS प्लस का समिट होने वाला है जिसमें एस jaishankar शामिल होने वाले हैं।
बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल। एस jaishankar शामिल हों।
एक चीज़ और है, आ, मेरे ख्याल से BRICS में ये बात भी चल रही है कि उनकी अपनी करेंसी में बिजनेस करें।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
ये ये एक बड़ी बात है कि अपनी करेंसी, यानी कि जो अभी तो दुनिया में सिक्का किसका चलता है, डॉलर का सिक्का चलता है, और वहाँ पर अब ये तैयारी हो रही है।
डॉलर के सिक्का
जिस तरीके से भारत ने रूस से, भले ही रूस के ऊपर प्रतिबंध लगे हैं, लेकिन भारत ने रूस से तेल लिया और उसका सौदा अपनी मुद्रा में किया, तो ये हर कोई, हर देश ये चाहता है कि अपनी मुद्रा में सौदा कर ले।
अपने मुद्रा में किया। हूँ। बिल्कुल।
तो ये इतने सारे देश अगर एक साथ आते हैं तो अपनी मुद्रा में सौदा करने वाली परिस्थिति भी ये हो सकती है और ये डॉलर को एक प्रकार से कमजोर करेगा।
हम्म हम्म। बन सकती है बिल्कुल। कमजोर करेगा, बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है, तो कुल मिलाकर चर्चा आपने समझ ली कि BRICS को, BRICS की ये समिट जो होने जा रही है कितनी अहम है और इसके कितने मायने हैं, कितने आयाम है। चाहे वो मिडिल ईस्ट की बात हो, रूस और ukraine युद्ध की बात हो, तमाम पहलू हैं। इसके अलावा भारत के पड़ोसी मुल्कों से संबंध जो हैं क्या उसमें भी सुधार आ जाएगा? pakistan ने एक प्रकार से आ, हम कहें कि प्लस साइन या पॉजिटिव साइन देने की कोशिश की है, आ, क्या भारत उसको उतने ही अनुरूप से लेता है या फिर भारत अभी और चाहता है कि pakistan को आ, अपनी गलती का और एहसास होना चाहिए और pakistan की तरफ से जब तक आतंकवाद पर लगाम नहीं लगाई जाएगी तब तक भारत की तरफ से कह कहा जा चुका है कि हम इसमें आपको कोई सपोर्ट नहीं करने वाले हैं किसी भी प्रकार से। तो एक तो ये pakistan के ऊपर दबाव, दूसरा कहीं ना कहीं चीन भी चाहता है कि परिस्थितियां बदलें और अगर ऐसी ही एक दूसरे को आखिर तरेरते रहे तो बात नहीं बनने वाली। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि रूस जो है वो चाहता है कि अब पश्चिम उसके साथ आकर खड़ा हो जाए, क्योंकि वो हमें माफ़ कीजिएगा पूरब उसके साथ आके खड़ा हो जाए, क्योंकि पश्चिम को वो कहता है कि पश्चिम ने काफ़ी गलतियां बीते वक्त में की हैं।
पूरब। हम्म। और खास करके रूस, खास करके रूस ये चाहता है कि बस दो देश आ जाए।
हाँ हाँ, बस दो देश आ जाएं, चाइना और भारत साथ में आ जाएं, क्योंकि चाइना से उसके संबंध अच्छे हैं तो भारत भी उसका पुराना मित्र रहा।
<laughs> और भारत। हम्म। हम्म। और कहीं ना कहीं रूस बीच में बन रहा है दोस्ती, दोस्ती कराने में जुटा हुआ है कि चीन और हाँ।
हम्म हाँ, मतलब एक भूमिका यहाँ पर भी है कि एक तरफ ukraine और रशिया में अगर कहीं शांति हो जाए तो उसके लिए चीन और भारत साथ में आके, इसीलिए ये बयान पुतिन ने दिया।
बिल्कुल। हम्म। पुतिन दिया।
और कहीं ना कहीं वो जानते हैं कि चाइना और भारत के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उसको भी कहीं ना कहीं ख़त्म किया जा सके। तो आपको क्या लगता है इस BRICS summit के बाद क्या कुछ बदलाव होने वाला है जियोपॉलिटिक्स में? आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल के लिए आज की चर्चा में इतना ही, धन्यवाद।
धन्यवाद।